हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। प्यारे दोस्तों, अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। TMC नर्स भर्ती 2021, जी हाँ दोस्तों, 126 पदों पर बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी लेकर आ चुका हूँ। इसमें दोस्तों वैकेंसी जो है nurse A, nurse B, nurse C तथा यहाँ पे JE, paramedical staff, assistant professor के लिए ज़बरदस्त भर्ती आ चुकी है। ऑल इंडिया लेवल पर भर्ती निकाली गई है। इसमें दोस्तों दूसरे स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों जो भर्ती है दो स्टेट से निकाली गई है। इसमें एक्सपीरियंस वाले अप्लाई कर सकते हैं, बिना एक्सपीरियंस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आप लोग उनतीस नवंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या है, सैलरी कितनी मिलेगी, बेनिफिट क्या है, क्या इसमें जो है ट्रांसफ़र हो जाएगा। साथ ही दोस्तों आपको बता दें कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट से वैकेंसी निकाली गई है, जॉब लोकेशन के साथ साथ कौन सा स्टेट है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को स्किप मत करना, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इस एक ही वीडियो में दी जाएगी। तो चलिए आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। दोस्तों काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकाली गई है और दो स्टेट से यह भर्ती ऑफिशियली रिलीज कर दी गई है। इसमें आप लोग देख सकते हैं हमने पूरी नोटिफिकेशन को ओपन कर रखी है। ऊपर आप लोग चेक कर सकते हो TMC का लोगो यहाँ पे दिया गया है, टाटा मेमोरियल सेंटर। जी हाँ दोस्तों, Tata memorial centre Mumbai, Maharashtra and Punjab दो स्टेट से भर्ती निकाली गई है। डेट यहाँ पे देख सकते हैं एक नवंबर 2021 मेंशन किया गया है। नोटिफिकेशन नंबर नोट कर लो 132/2021। तो दोस्तों नोटिफिकेशन नंबर यहाँ पे दिया गया है और एक नवंबर की डेट मेंशन की गई है। और TMC महाराष्ट्र एंड पंजाब से दोस्तों यह भर्ती बिल्कुल परमानेंट आ चुकी है। अब इसमें आप लोग जो है चेकआउट कर लेना। इसमें सबसे पहले बात करेंगे आप लोगों का या तो फिर रिटन एग्जाम होगा या इंटरव्यू होगा, दोनों में से एक इसके बेस पर ही यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों बता दें या तो फिर आप लोगों का रिटन एग्जाम होगा या इंटरव्यू होगा, या रिटन एग्जाम होने के बाद जो है स्किल टेस्ट होगा और इसी के बेस पर ही आप लोगों की सिलेक्शन होने वाली है। इसमें बोला गया है कि अगर यहाँ पे ज़्यादा फॉर्म भरे जाएंगे तो फिर आप लोगों का रिटन एग्जाम होगा, इसके बाद इंटरव्यू होगा। अगर कम फॉर्म भरे जाएंगे तो फिर आपका इंटरव्यू होगा। इसमें बहुत सारी पोजीशन है, जिसमें नंबर वन देखिए तो assistant professor E general medicine की एक वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है। इसमें अगर हम बात करें सैलरी के बारे में तो अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये सैलरी मिलने वाली है, जो कि लेवल ट्वेल्व के अंतर्गत आपको सैलरी दी जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे, जिसकी जानकारी अभी आगे आपको वीडियो में मिलेगी। इसमें एमडी डीएनबी वाले अप्लाई कर सकते हैं, तीन साल का एक्सपीरियंस है तो बिल्कुल अप्लाई करिए।
जॉब लोकेशन की बात करें तो H B C H and R C Mullanpur Punjab, यहाँ पे दोस्तों जॉब लोकेशन होगी। और देखिए ये जो यहाँ पे पंजाब है इसका एड्रेस नोट कर लेना, ठीक है, मैं बार बार आपको बताऊंगा नहीं, यहाँ पे ही आप लोगों की जॉब लोकेशन होगी मुल्लापुर पंजाब, ये है आपकी जॉब लोकेशन पंजाब में, और महाराष्ट्र में मुंबई जॉब लोकेशन है। क्लियर है। असिस्टेंट प्रोफेसर ई और भी ऐसे बहुत सारे हैं, ऑन्कोलॉजी का है, medical oncology assistant professor E, तीन वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, डीएम डीएनबी अप्लाई करेंगे। इसके साथ ही एक्सपीरियंस देखिए आपके पास होना ही चाहिए इसमें। और देखिए जॉब लोकेशन बिल्कुल सेम है, पंजाब जॉब लोकेशन है। और इसके बाद देखिए जो मुल्लापुर है दोस्तों बता दें तो जो मुल्लापुर पंजाब है यह जो है लुधियाना डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। जो मुल्लापुर है यह लुधियाना डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी मैंने आपको दे दी है। बाकी आप लोग देखिए तो इसमें बात करें तो असिस्टेंट प्रोफेसर ई पैथोलॉजी की वैकेंसी है, जिसमें ऑन्कोपैथोलॉजी में अगर डीएम कर रखी हो तो बिल्कुल अप्लाई करोगे। हेमटोपैथोलॉजी में भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ एमडी डीएनबी पैथोलॉजी वाले अप्लाई करेंगे। बाकी आप लोग चेकआउट कर लेना, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसी की जानकारी हम दोस्तों आगे इस वीडियो में देने वाले हैं। बाकी ये सभी आप लोग officer in charge, officer in charge की आप लोग चेकआउट जरूर कर लेना। इसके बाद साइंटिफिक ऑफिसर है, इसको भी देख लेना। जेई इलेक्ट्रिकल की यहाँ पे वैकेंसी है। इसमें दोस्तों अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है फर्स्ट क्लास, जी हाँ, साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए तो आप लोग अप्लाई करोगे। इसमें डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर रखे हो तो बिल्कुल अप्लाई करोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जॉब लोकेशन पंजाब होने वाला है। इसके बाद दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट बात करें तो technician C C S S D में एक वैकेंसी ओबीसी में है। इसमें अगर आपके पास डिप्लोमा है या आपने सी एस एस डी में छः महीने का कोर्स कर रखे हो और साथ ही तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग टेक्नीशियन सी में दोस्तों अप्लाई कर सकते हो। चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट देखते हैं असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट 70 नंबर। इसमें दोस्तों बता दें तो दो वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, एक वैकेंसी ओबीसी में है, एक वैकेंसी एससी में है। और इसमें अगर आपने एमएससी नर्सिंग का रखा है या आपने बीएससी नर्सिंग का रखा है, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का रखा है या आपने जीएनएम का रखा है, जीएनएम के साथ आपने ऑन्कोलॉजी नर्सिंग में डिप्लोमा कर रखा है और आपके पास नॉर्मल पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे GNM, BSc nursing, post basic BSc nursing, MSc nursing apply करेंगे असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट में। या आपके पास क्लिनिकल एक्सपीरियंस है हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल में दस साल का तो भी अप्लाई करोगे। अब इसमें बता दें सैलरी के बारे में तो ज़बरदस्त सैलरी है, छप्पन हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलने वाली है। इसमें आपको अलाउंस भी दिया जाएगा। तो ये दोस्तों जॉब लोकेशन आपकी मुल्लापुर जॉब लोकेशन होने वाली है, मुल्लापुर पंजाब, नोट कर लेना। इसके बाद दोस्तों नर्स सी की बात करते हैं तो नर्स सी में दोस्तों दो वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है।
एक वैकेंसी ओबीसी में है और एक वैकेंसी एससी में है, एक वैकेंसी ईडब्ल्यूएस में है। तिरपन हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलने वाली है, अलाउंस भी दिया जाएगा इसमें। और फोर्टी ईयर्स एज क्राइटेरिया रखी गई है। एज क्राइटेरिया दोस्तों आप लोगों की जो है उनतीस नवंबर को काउंट की जाएगी। इसमें ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलने वाली है। बाकी एज क्राइटेरिया यहाँ पे मेंशन किया गया है, आप लोग जाके एज क्राइटेरिया देख लेना। Forty five years assistant nursing superintendent की है और जो नीचे है नर्स सी, इसका फोर्टी ईयर्स रखी गई है। अब इसमें बात करते हैं, अगर फ्रेशर हो तो भी अप्लाई कर सकती हो या फिर आपके पास जो है बारह साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपने जीएनएम का रखा है, साथ ही जीएनएम के साथ डिप्लोमा ऑन्कोलॉजी नर्सिंग होना चाहिए, या फिर आपने bscnursing का रखा है या पोस्ट बेसिक bscnursing का रखा है तो आप लोग अप्लाई करोगे, लेकिन क्लिनिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए, है ना। तो आगे यहाँ पे देखिए लोकेशन तो बिल्कुल सेम है। इसके बाद आपको नीचे आना है नर्स बी में दोस्तों दस वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, पाँच वैकेंसी ओबीसी में है, चार वैकेंसी एससी में है, दो वैकेंसी एसटी में है और तीन वैकेंसी ईडब्ल्यूएस में है। इसमें forty seven thousand six hundred salary जो मिलेगी लेवल एट के अंतर्गत मिलेगी। और इसमें अगर बात करें तो अगर आप लोग फ्रेशर हो, एक्सपीरियंस नहीं है, अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो, लेकिन प्रेफरेंस जो है दोस्तों जो छः साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस ले रखे हैं हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल में, उन्हें यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। अगर आपने जीएनएम का रखा है, साथ ही जैसे कि ऑन्कोलॉजी डिप्लोमा कर रखी हो ऑन्कोलॉजी नर्सिंग में और जीएनएम कर रखी हो, दोनों होना चाहिए तभी आप लोग अप्लाई करोगे। इसके साथ ही bscnursing अप्लाई कर सकते हैं, पोस्ट बेसिक bscnursing अप्लाई कर सकते हैं। तो क्वालिफिकेशन बिल्कुल सेम है, लेकिन हाँ आपको बता दें अगर आपने ऑन्कोलॉजी कोर्स कर रखे हो, काफ़ी अच्छी बात है, आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा, या आपके पास छः साल का एक्सपीरियंस है तो भी आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो ये नर्स बी के लिए है, जॉब लोकेशन बिल्कुल सेम है। इसके बाद दोस्तों देखते हैं नर्स ए। तो नर्स ए में दोस्तों 26 वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है। इसमें दोस्तों सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, 18 वैकेंसी ओबीसी में है, ग्यारह वैकेंसी एससी में है, पाँच वैकेंसी दोस्तों एसटी में है। इसके बाद दस वैकेंसी ईडब्ल्यूएस में है, तीन वैकेंसी ओएच में है। चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये लेवल सेवन के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी और थर्टी ईयर्स दोस्तों इसमें एज लिमिट रखी गई है। बाकी एज क्राइटेरिया में आप सभी को छूट मिलेगी, उनतीस नवंबर को एज काउंट की जाएगी। अगर इसमें आपके पास एक्सपीरियंस है, एक साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस है फिफ्टी बेड हॉस्पिटल में, तो आप लोगों को प्रेफरेंस दिया जाएगा। अगर आपने जीएनएम का रखा है प्लस डिप्लोमा का रखा है ऑन्कोलॉजी नर्सिंग में, या आपने बेसिक bscnursing का रखा है या पोस्ट बेसिक bscnursing का रखा है और एक साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस है, तो आप लोगों को प्रेफरेंस दिया जाएगा, आप लोग अप्लाई कर सकती हो। या आपने जीएनएम का रखा है या बेसिक bscnursing का रखा है, पोस्ट बेसिक bscnursing का रखा है, एक्सपीरियंस नहीं है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों आपको बता दें इसमें जॉब लोकेशन सभी के लिए बिल्कुल सेम है। और आपको इसमें बता दें तो देखिए आप लोगों को जैसे कि दूसरे स्टेट वाले जो हैं, अब पंजाब की भर्ती है और महाराष्ट्र की भर्ती है, तो जो यहाँ पे उत्तर प्रदेश है, बिहार है, उत्तराखंड है, राजस्थान है, ये सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो दूसरे स्टेट वाले बिल्कुल अप्लाई करेंगे, कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होगी। ऑल इंडिया भर्ती है, परमानेंट सरकारी नौकरी है, उनतीस नवंबर तक आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उनतीस नवंबर शाम को साढ़े पाँच बजे तक अप्लाई करोगे। अब इसमें जो है कौन जोन जोन से देखिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उसको नोट कर लेना। इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं, जल्दी से देखते हैं दोस्तों, बता दें तो देखिए एप्लीकेशन फ़ीस भी यहाँ पे लग रही है, जो कि एप्लीकेशन अगर हम फ़ीस की बात करते हैं तो तीन सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस है, जो कि ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। इसमें एस सी एस टी और जो फीमेल कैंडिडेट है, अगर आप पहली बार फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो तो आप लोगों के यहाँ पे जो फीस है नहीं लगेगी। लेकिन यहाँ पे जो है अगर आप लोग दोबारा फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो TMC का, तो आपको भी तीन सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाला है। तो यहाँ पे नीचे आप लोग देखिए आपको बेनिफिट क्या मिलेंगे, अलाउंस दिया जाएगा आपको, मेडिकल फैसिलिटी दिए जाएंगे, इसके अलावा रिटायरमेंट बेनिफिट दिए जाएंगे और भी बहुत सारे यहाँ पे बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं। नोट कर लेना। ट्रांसफ़र आपकी होगी जब पाँच साल ड्यूटी करोगे, पाँच साल सर्विस के बाद ही आप लोगों को यहाँ पे ट्रांसफ़र अलग TMC में होने वाली है। तो जो भी है TMC वाराणसी है, वहाँ पर भी आप लोगों की पोस्टिंग हो जाएगी। TMC मुजफ्फर मुजफ्फरपुर है, बिहार है, उसमें भी आपकी ट्रांसफ़र हो जाएगी, लेकिन पाँच साल आपको ड्यूटी करना होगा। तो दोस्तों ये बिल्कुल परमानेंट सरकारी भर्ती है, इसे अच्छे से नोट कर लेना। ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट है नीचे कमेंट्स कर दो। धन्यवाद।